आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक टिप्स लेके आई हूँ जो बहुत ज़रूरी होती है, बहुत उपयोगी होती है। बूटी विधि, हम एक प्लांट से कई प्लांट कैसे बनाएँ, इसके बारे में हम जानकारी देंगे। ऐसी आज तरीका लाई हूँ जो आपको ज़्यादा कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आसानी से आप एक प्लांट से कई प्लांट बना सकते हैं और उसमें कोई भी आपको ज़्यादा कोशिश नहीं करनी पड़ेगी। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन दबाना ज़रूर याद रखिए जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए स्टार्टिंग करते हैं। तो आज मैं कई नर्सरी में आई हूँ जहाँ ये इस विधि के बारे में हम आपको बताएंगे एक माली के थ्रू। देखिए वो क्या ऐसी चीज़ अपने प्लांटों में यूज करते हैं जिनसे वो उन प्लांटों की कटिंग और से ज़्यादा बूटी विधि से उनको अच्छा रिजल्ट मिलता है और ऐसा प्लांट तैयार करते हैं जो बहुत जल्दी फ्रूट्स देने लगता है छोटे से प्लांट में। आप देख रहे हैं ना ये लेमन का प्लांट है और बहुत बड़े बड़े लेमन है और उसमें सारी जगह आप देख रहे हैं ना ये बूटियाँ बंधी हुई हैं। ये लोग हमेशा जैसे कि विंटर में भी कोशिश करते हैं, लगा देते हैं कि मौसम इस टाइम बहुत अच्छा होता है और आप रेनी सीज़न में तो इसमें ये इस तरह से ब्रांचेस आपके पास हों, चाहे ऐसी ब्रांचेस हो या किसी रिलेटिव के यहाँ प्लांट हो, वहाँ आप ये बूटी बिनी बना के आप छोड़ सकते हैं। फिर आप एक दो महीने के बाद आप देखिए आपका प्लांट बहुत अच्छा से तैयार हो जाएगा। फिर वहाँ से आप कटिंग कटिंग के इसको लगा सकते हैं। ये लोग ऐसी खास इसमें यूज करते हैं जिससे रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। तो मैं इसके बारे में आपको बताऊँगी और फ्रूट्स के बारे में भी बताऊँगी। देखिए हर जगह इसने पतली भी ब्रांचेस बनाई। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत बड़ी मोटी ब्रांचेस हो, छोटी ब्रांचेस में देखिए लेमन कितने बड़े बड़े होते हैं। जो बूटी विधि से प्लांट तैयार किया जाता है उसके फल बड़ा होता है और फल छोटे से प्लांट में भी आने लगते हैं। ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए बहुत बड़ा प्लांट होने। देखिए कितने सारे फल आए हैं। तो ये एक तरीका होता है प्लांट को अच्छे से बड़ा करने के लिए और प्लांट को जो अच्छी सी बूटी विधि के थ्रू जो तैयार किए जाते हैं उसमें फ्रूट्स बहुत अच्छी क्वांटिटी में आते हैं। और ये सारी नर्सरी फलों से भरी हुई है। पूरी नर्सरी में मैंने देखा है ज़्यादातर ये फल्स लेमन है सारे और बड़े लेमन है। और इसी तरह आपके घर में भी कोई प्लांट हो, छोटा प्लांट हो या बड़ा प्लांट हो, तो उसको अच्छे से आप लगा सकते हैं जिससे आपका गार्डन बहुत चलिए आपको तरीका बताते हैं कैसे बनाना है। देखिए ये ब्रांचेस मैंने इसी तरह कट कर किया है, जैसे कि आप इस तरह से पॉलीथीन एक ले लीजिए और एक बांधने के लिए। तो इतना एरिया हमको पतले से शॉर्पनर से हल्के से छील देना है। ऊपर की खाल, ऊपर की जो परत होती है वो निकाल देनी होती है। आप इस तरह से देखिए पतले पतले ये एरिया से इस तरह से पूरी खाल यहाँ से निकाल दीजिए उसकी ऊपर की प्लांट की। और फिर हम जो घास आज बताएंगे उसको इस तरीके से बांधिएगा। जैसे ये तरीका आप देख रहे हैं ना, घास बांधेंगे, घास बांधने के बाद पॉलीथीन उसके ऊपर, फिर ऊपर टाइट से किसी धागे से टाइट करके बांधिए। देखिए जगह जगह मैंने इस तरह से देख रहे हैं ना, ये जो इसमें घास यूज होती है आप इसको कहीं पे भी जाके लेके आ सकते हैं, तो अच्छे फल आपको मिलेंगे, फ्रूट्स मिलेंगे। चलिए मैं आपको अब घास दिखा देती हूँ जो माली यूज करते हैं, जो वो लोग बांध रहे हैं, जो तरीका उन्होंने फॉलो किया है वो बहुत अच्छा तरीका, मिट्टी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये देखिए ये है, इसको मांस घास कहते हैं। मांस घास आप जाके किसी भी बीज भंडार या फल की आपके पास जहाँ नर्सरी है वहाँ से जाके इस घास को ला सकते हैं। थोड़ी सी घास से बहुत अच्छे से धुल के वॉश करके इस घास को लगाइएगा। इसमें नमी ज़्यादा दिन तक रहती है और वो बहुत अच्छा होता है, जिससे हमें बार बार प्लांट को पानी नहीं देना पड़ता और हमारी कटिंग अच्छे से सक्सेस होती है, जिससे हमारे प्लांट बहुत अच्छे हेल्दी रहते हैं। उन्हीं प्लांट की कटिंग को लगा के आप दूसरे पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं। तो ये हुई बूटी विधि। मांस घास से तैयार की कटिंग तैयार कर सकते हैं अच्छे फ्रूट्स के लिए और अच्छा अपने गार्डन को सजाने की। फ्री में आपको नया प्लांट तैयार हो जाएगा, आपको नर्सरी से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। चलिए, आपको अगर ये तरीका पसंद आया हो, आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को, जिससे मैं आपको नए नए वीडियो देती रहूँ, जिससे आपको नई जानकारी आपको भी मिले और आपके अकॉर्डिंग कोई भी जानकारी हो मुझे बता सकते हैं। चलिए स्टार्टिंग करते हैं। Thank you so much.